13.7.2 असंक्रामक रोग एवं कारक, uninfectious, non-communicable disease and its agents. कुछ रोग ऐसे होते हैं जो संक्रामक कारको द्वारा नहीं होते, उनके कारक भिन भिन हो सकते हैं, इन्हें असंक्रामक रोगों की श्रिणी में रखा जाता है. उदाहरन के लिए हासियाकार कोशिका अरक्तता, सिकल सेल अनीमिया, कुछ प्रकार के कैंसर, अनुवांशिक असमानिता के कारण हो सकते हैं, इसी प्रकार उच्च रक्त चाप का कारण अधिक वजन होना तथा व्यायामना करना हो सकता है. इस प्रकार के रोगों में रोगी व्यक्ति से संपर्क में आने पर स्वस्थ व्यक्ति पर रोग का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है. इस कारण इन्हें असंक्रामक रोग कहते हैं. क्या रोगी व्यक्ति से हमिशा दूरी बनाय रखना उचित है? मनिश्यों में असंक्रामक रोग कैसे हो जाते हैं? क्या आप जानते हैं? पेप्टिक व्रण, पेप्टिक अलसर तथा नोबल पूरसकार. कई वर्षों से हम यही सोचते थे कि पेप्टिक व्रण, जो अमाशय तथा ग्रहनी में अमलियता संबंधित, दर्द तथा रक्त स्त्राव करता हैं, जिसका कारण रहन सहन का ढंग है. प्रत्यक व्यक्ति सोचता था कि परिशानी भरे जीवन से अमाशय में अमलियता स्त्राव होता है, जिसके कारण पेप्टिक व्रण हो जाता है. दो ऑस्टेलियाई व्यक्जानीकों ने पता लगाया है कि एक जिवाणू हेलिकाबैक्टर पैलोरी पेप्टिक व्रण का कारण है. पर्थ ऑस्टेलिया के रोग विज्ञान रॉबिन वॉरिन जिनका जन्म 1937 में हुआ, ने इन छोटे-छोटे वक्राकार जिवाणियों को अनेक रोग्यों के अमाशय के निचले भाग में देखा. बैरी मार्शल एक चिकितसक ने वॉरिन की खोज में दिलचस्पी ली. इन्होंने इन स्त्रोतों से जिवाणू का समवर्धन करने में सहता प्राप्त की. अपने उप्चार अध्यन में मार्शल तथा वॉरिन ने यह पता लगाया कि रोगी के पैप्टिक व्रण का उप्च तभी हो सकता है जब कारक जिवाणू को अमार्शय में ही मार दिया जाए. इन्होंने पैप्टिक व्रण प्रति जैविक तयार किया तथा इसके उप्चार से पैप्टिक व्रण ठीक हो जाता है. इस खोज के लिए मार्शल तथा वॉरिन को शरी क्रिया विज्ञान तथा और शदी के लिए सन 2005 में सयुक्त रूप से नोबल पुरसकार प्रदान किया गया है.